इस क्वेश्चन में सिल्वर कार्बोनेट के सॉल्युबिलिटी का Ksp आपको पता करना है और आपको इस प्रोसेस का डेल्टा जी नोट का वैल्यू दिया हुआ है 63.3 किलो जूल। तो ध्यान देंगे, आपको पता है कि delta G naught equal to क्या होता है, minus R T ln K S P होगा। तो इसको वैल्यू को पुट करते हैं तो यहाँ जो किलो जूल उसको जूल में चेंज कर लो तो क्या हो जाएगा, sixty three point three into ten power three ये जूल हुआ। आर का वैल्यू कितना पुट करोगे तो minus eight point three one four, चूँकि आपका टेम्परेचर ट्वेंटी फाइव डिग्री है तो वहाँ पे केल्विन में कितना होगा, ये हो जाएगा टू नाइन्टी एट। लॉन को लॉग में चेंज करो तो क्या हो जाएगा, हो जाएगा two point three zero three log K S P. अब लॉग के एस पी के लिए जब सॉल्व करोगे इसको आप, तो लॉग के एस पी को सॉल्व करने पे वैल्यू निकल के आ जाएगा minus eleven point zero nine के आसपास, ठीक है। अब इसका अगर आप लेते हो एंटी लॉग, बात समझे, तो आपके पास जो लॉग के एस पी है उसका वैल्यू कितना दिया हुआ था आपके पास, minus eleven point zero nine. इसको दो बार में ब्रेक कर लेते हैं, माइनस इलेवन अलग कर लेते हैं और माइनस जीरो पॉइंट नाइन को अलग कर लेते हैं। अब जो फ्रैक्शन पार्ट है उसको अगर पॉजिटिव करना तो यहाँ पे वन जोड़ दो तो ये वैल्यू नियरली क्या हो जाएगा, ये पॉइंट नाइन वन के आसपास आ जाएगा, और यहाँ पे वन घटा दो तो हो जाएगा माइनस ट्वेल्व। तो बेसिकली इसका आपको एंटी लॉग निकालना है, तो इसका जो एंटी लॉग निकलेगा तो अल्टीमेटली जो के एस पी का वैल्यू निकलेगा तो पॉइंट नाइन वन जो होता है वो लॉग होता है आठ का, तो यहाँ आठ के आसपास वैल्यू ले लेंगे और ए जाएगा टेन का पावर में, नहीं हो जाएगा टेन पावर माइनस ट्वेल्व, यानी जो के एस पी का वैल्यू निकलेगा इस क्वेश्चन में निकलेगा option B eight into ten power minus twelve. तो ये था इस क्वेश्चन का की कॉन्सेप्ट, उसका एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे।